हमने class 9th की mathematics की series start की थी right तो उसमें जो next topic है that is types of angle so आपके जो NCRT book है उसमें कुछ इस तरह से 5 to 6 types के angle को mention किया है जैसे acute angle, right angle, offstage angle like that so one by one हम देखेंगे acute angle क्या होता है हम detail में देखेंगे but हम a quick revision लेंगे कि इसके पहले हमने क्या study किया था bit right so ample angle बनता कैसे है आप देखिए अब कंव ने क्या देखाते इसको क्या पोलते हैं इसको आम हम पॉलते है रहय क्योंकि यह होता है end point थोड़ां सब फास्त हम देखेंगे ठीक है हम थोड़ा सब 5 चलेंगे यह पॉइंट को बोलते है end point थिक यह हमारा दिखाता है यह arrow mark क्या दिखाता है यह हमारा जो है continuous infinite तक हमारा इसकी length जो है infinite इसको बोलते हैं रे ठीक है यह हमने इसके पहले देखा था तो angle कैसे बनता है जैसे माल लेते हैं यह हमारे पास एक रे है ठीक है ठीक है यहां r का मतलब है ray so ray 1 इसी दर सकर हमें इसको माल लेक रे 2 ठीक है आप इस ray में देखिए इस ray का जो end point है कहां पर है यहां पर है इस वाले ray में देखिए इस वाले ray का भी end point यहां पर है तो हमने देखा था कि अगर दो rays का end point common है तो वह एक angle बनाता है ठीक है तो यह वाला structure जो है वह हमारा बनता है angle तो इसको हम बोलते हैं x degree ठीक कितने degree का angle है that is called हम माल लेते हैं कि x degree यह हमारा अगर angle बनाता है तो इस point को हम क्या बोलते हैं vertex यह हमने पहले देखा है बट हम यहां पर एक revision ले रहे हैं इन दोनों rays को यहां पर बोलते हैं हम arms arms of angle ठीक है इतना हमने पहले किया है अब हम देखेंगे कि यह जो angle है इसके types को देखेंगे ठीक राइट अगर हम यह जो हमारे पास यह हमारा है ray 1 ठीक यह हमारा क्या है ray 1 है और यह हमारा जो है यह हमारा ray 2 राइट तो अगर हम ray 2 के इस point को इस point को अगर इस तरह हम move करें जहां से दिखिया इस point को अगर हम move करते जाए या फिर down side अगर हम move करें इस side या फिर इस side तो यह x की value बढ़ेगी राइट आप ऐसे देखिए ज अभी हम ray 2 अगर यहां माल लें तो x की value जो पहले इतना थी अभी x की value इतनी हो जाएगी ठीक तो x की value बढ़ गई देखिए पहले x की value यह थी अभी x की value यह हो गई तो इस तरह से अगर हम इस ray 2 को हम move forward करते जाए कुछ इस तरह से move करते जाए ठीक आप धिया से दिखिए तो angle की value भी हमारी बढ़ती जाएगी isn't it देखिए यह angle की value यह है साथ देखिए यहां से गर लेंगे इसकी angle की value इतनी हो गई अब देखिए इसकी angle की value इतनी हो गई तो इस तरह से हम क्या देख रहे हैं कि इस ray 2 को अगर हम move करते जाएंगे तो angle की value हमारी बढ़ती जाती ह ठीक है तो अगर हम आपसे अगर हम एक अब्चर्वेशं लें ये देखिई यह अंगल हमारा अगर जफ है ठीक है तो दूसरा अंगल हम ले मतलब ये वाला एंगल फाव अगर हम इस वाले एंगल की से बड़ा होगं इसे धीओ इस तरह से यह ट्रत दन्यक्स होगा इस तरह से different different angle के different values के angles हमारे बनते जाते हैं तो इन्हीं different different values के basis पे हम angle को different different types में divide करते हैं right सबसे पहले हम दिखेंगे कि angle का पहला type क्या है जैसे अगर हम मालने आपको दे right angle पहले हम सबसे समझेंगे what is the right angle अगर हमारे पास रे 1 या यह हमारा क्या था रे 1 था ठीक है हमने क्या देखा था यह हमारी थी रे 2 राइट अगर हम रे 2 को forward करें और straight बिल्कुल straight कर दें straight का मतलब होया कि इस line के बिल्कुल perpendicular कहने के मतलब रे 1 के बिल्कुल perpendicular हम ड्रा करें और यहां पे हम इस तरह से एक symbol लगा दें तो यह वाले एंगल जो होता है इसको बोलते हैं right angle और इसकी value जो होती है वो क्या होती है x is equal to 90 degree अगर 90 degree दिया है that is the right angle ठीक है अब इसको हम कुछ इस तरह से भी बना सकते हैं देखिए यह भी हमारा कितना है 90 degree इसेंट इट अगर कुछ इस तरह से बना है यह भी हमारा क्या है 90 degree तो किसी तरह से बना हो अगर दोनों इसको आउस बोलते हैं अगर दोनों एक दूसरे के perpendicular है तो हम उस एंगल को क्या बोलेंगे राइट एंगल ठीक है आप समझगे एक राइट एंगल दूसरा हम देखते हैं कि स्ट्रेट एंगल कि स्ट्रेट कि स्ट्रेट एंगल ठीक है स्ट्रेट एंगल का मतलब यह होता है देखे पहले हमारे पास माल दीजिए रे 1 यह हमारा क्या था रे पहले है इसके पहले हमने यसकी वैल्य कुछ इस तरहा से देखी ति रे टू यह Umara एकस था ठीक है अगर हम रे टू को इसके ड्हां से डेखे रे को मूब करके स्टेट रख दे बिल्कूल स्टेट नाम देखिय आप स्ट्रेट एंगल बिल्कुल straight रख दें यह हमारा rate 2 हो गया अब देखें यह point हमारी हो जाती ही vertex ठेक तो जो X की value अब इतना ना हो करके देखें इतना पहले थी अब यह X की value हो जाती है यह यहां से यहां था तो इसको बोलते हैं हम straight angle और straight angle में X की value होती है 180 degree यहां पर एक्स की वेल्व कितनी हो जाएगी 180 डिग्री तो आप ध्यान से देख लीजिए कि राइट एंगल में एक्स की वेल्व 90 डिग्री होती है और स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से बनता है दोनों आम्स एक दूसरे के पर्पेंडिंगिलर होते हैं यहां पर दोनों आम्स आम्स एक दूसरे के स्ट्रेट होते हैं बिलकुल स्ट्रेट होते हैं ठीक है यह आपने देखे एक राइंगल एप स्ट्रेट एंगल इसके पाद हम नेक्स देखे हैं एप थेल्ड हम देखेंगे कि एक्यूट एंगल ठीक है थाडवन इसति हुं कि है क्यूक टिक है है एक्यूट एंगल अब यह एक्यूट एंगल कैसे डिखाइड करते हैं देखें अभी तत आपने क्या देखा यह हमारा हमाननी फारे 1 ठीक है यह मारा ले वन आपने देखा की है कि यह होता था यह क्या होए यह हमारा रे घार 2 माल ले अगर हमाने कॉल यह मां educator इंगल होता था इसन टिग इंट बोलते नै इसको हम बोलते तें 90 डिगरी ठीक इसको क्या पढ़ते थे राइटaching बेट अगर अगर x की value अगर x की value इससे हम कम रखे ठीक है अगर हम rating को इधर कहें ड्रा करें इस तरह से तो x की value यह जो value है यह x 90 से कम है 90 मतलब यह वाली line है आप समझ रहा है कि यह 90 line है तो 90 से कम रखेंगे तो x की value 90 से कम है ठीक अगर यह 0 degree होती है तो 0 degree से जादा है तो हम कह सकते हैं कि acute angle जो होता है x की value 0 से जादा and 19 से कम अगर की angle की value 0 से higher and 90 degree से कम है उसको बोलते हैं acute angle जैसे 30 degree 30 degree क्या है acute angle है 45 degree acute angle है 60 degree acute angle 75 acute angle है 89 यह भी मारा acute angle है इस तरह से आप धेर सारे angle को लिख सकते हैं 10 20 like that ठीक है यह होगे हमारा acute angle so third point जो है third हमारा जो टाइफ है that is the obtuse angle ठीक है obtuse angle जो होता है देखे यह हमारा माल लेते हैं कि रेवन है राइट यह हमारा होता था right angle isn't it यह हमारा 90 degree होता था 90 degree that is the right angle और यह आपने देखा है यह हमारा क्या होता था अगर इसकी हम बात करें यह हमारा होता था 180 degree that is the straight angle ठीक है तो obtuse angle जो होता है obtuse angle का मदलब अगर इन दोनों के बीच में कोई angle है इन दोनों के बीच का मदलब rate 2 हमारा कहीं यहां पर अगर है देखे कुछ इस तरह से ठीक है राइट तो x की value क्या हो जाएगी x की value यह होगी right x की value यह होगी और इसकी value हमेशा इससे बड़ी होगी 90 degree से बड़ी होगी और 180 degree से छोटी होगी तो obtuse angle कहने के मतलब है कि अगर x की value 90 degree से 90 degree से अगर बड़ी है और less than 180 degree ठीक है तो इसके case में इसके case में हम बोलते हैं obtuse angle example जैसे 100 degree 120 degree 130 degree यह भी मारा obtuse angle है ठीक है 95 degree यह भी obtuse angle आएगा तो यह सारे जो है यह सबके सम्मारे आते हैं obtuse angle ठीक है कोई भी angle हो बस 90 degree से बड़ा होना चाहिए और 180 degree से छोटा होना चाहिए ठीक है यह होगी obtuse angle इसके बाद जो आता है that is the reflex angle अगर हम fourth point की बात करें that is the reflex angle यह मैं बाद में last में आपको summarize कर दूंगा सारे points को एक जगह जगह जैसे obtuse angle acute angle reflex angle एक जगह लिख करके मैं आपको summarize करूंगा जिससे आपको समझ में आ जाए ठीक है reflex एंगल की गरम बात करें ठीक तो reflex angle जो होता है अगर यह ray 1 है ठीक है यह होता था यहां तक यह वाला होता था 180 degree right अगर यह vertex माल ले यह हमारा यह वाला angle होता था 180 degree अगर 180 degree से ज़्यादा इससे बढ़ा अगर कोई angle मिल गया मतलब इसकी हम बात कर रहे हैं यहां से यह वाला एंगल तो यह वाला एंगल एक्स की वैलू निस्चित रूप से ज़्यादा होगा 180 डिग्री से इसेंट इपि 180 डिग्री तेहीं तक होदा था 180 डिग्री यह वाली लाइन होती थी ठीक है तो कहने के मतलब अगर कोई एंगल कुछ इस तरह से है यह देखिए इसको हम बोलेंगे रिफ्लेक्स एंगल तो इसमें रिफ्लेक्स एंगल में हमेशा एक्स की वैल्यू एंगल की वैल्यू जो होती है वो 180 डिग्री से बड़ी होगी and 360 degree से छोटी होगी इसको हम बोलते हैं reflex angle ठीक है तो इस तरह से आप इसको ध्यान से पढ़िए और चीजों को revise करिए एक आपके लिए question है यह बहुत ही important question है इसको हम सबसे पहले देख लेते हैं आपको सब कुछ clear हो जाएगा ठीक है तो आप देखिए acute angle क्या होता है acute angle का मतलब यह है कि अगर x की value greater than 0 less than 90 isn't it ठीक है तो हमारा acute angle का आएगा किसमे 30 degree में और right angle कितना होता है x की value हमारी होने चाहिए कितना 90 degree तो यह वाला हो जाएगा right angle का first option obtuse angle कितना होता है obtuse angle का होता है yax की value greater than होने चाहिए 90 से isn't it and less than 180 से तो obtuse angle होगा हमारा क्या 120 देखिए यह 90 degree से बड़ा है and 180 से छोटा है ठीक है straight angle आपको पता है straight angle में होता है x is equal to 180 तो state angle आप सीधे-सीधे लगाजिए 180 reflex angle क्या होता है reflex angle होता है yax हमेशा बड़ा होना चाहिए 180 से ठीक है and less than होना चाहिए 360 से तो reflex angle में क्या आगया 200 यह वाली चार्ट आप ध्याहन से देख लिए इसको आप revise करिएगा क्योंकि यह इसमें important सारी important points है आपको इससे पता चलेगा के acute angle की range क्या होती है कि यह इसकी range है 0 से 90 degree ठीक है तो इसको आप बार बार revise करें ट्के, तेंक्य।